हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ SoojiKiKheer. जब आपको मीठा खाने का मन हो और टाइम नहीं हो आपके पास तो ये बिल्कुल परफेक्ट डिश है। बहुत ही जल्दी बन जाने वाली खीर है। इसको आप प्रसाद के लिए भी बना सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। पैन के गर्म होते हैं उसमें सूजी डाल दें और एक चम्मच घी डाल दें। सूजी को हमें कलर चेंज होने तक भूनना है। यहाँ पर मैं दो कटोरी खीर बना रही हूँ। इसके लिए इतना सूजी काफ़ी होता है। अगर आप छोटे वाले चम्मच से नापेंगे दो चम्मच सूजी होगा। दो कटोरी खीर के लिए दो चम्मच सूजी काफ़ी होता है। इससे ज़्यादा सूजी नहीं डालें। हीट को यहाँ पर मीडियम पे रखें और लगातार चलाते रहें। जब सूजी का कलर चेंज हो जाए, यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, हल्का सा ये ब्राउन दिखने लगे इस तरीके से। इसके बाद इसमें हम दूध डाल देंगे। इतना सूजी के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ कप दूध यूज किया है। अगर नापेंगे तो ये दूध आधा किलो से थोड़ा सा ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर दूध डाल दें। इसके बाद खीर को तब तक चलाते रहें जब तक उसमें अच्छे से उबाल नहीं आ जाए। उसके बाद इसको दो से तीन मिनट अच्छे से पका लेना है। आँच को मीडियम पे रखें और लगातार इसको चलाते रहें। सूजी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते यहाँ पे दो चम्मच चीनी डाल दें और खीर को मीडियम आंच पे आराम से पकने दें। इस खीर को बनाने में आपको मुश्किल से दस मिनट लगेगा अगर आपका दूध पहले से उबला हुआ है तो, और दूध अगर उबालना पड़ेगा तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा। यहाँ पे जब आपका खीर पक जाएगा ना, चीनी अच्छे से पक जाएगा खीर में, तो उसका कलर ऐसा हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा कटा हुआ नारियल डाल देती हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर काजू किशमिश आपको जो पसंद है ड्राई फ्रूट्स वो डाल सकते हैं। यहीं पर मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देती हूँ। इलायची पाउडर नहीं है आपके पास तो इलायची को तोड़ के डाल दें, इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। बस इस खीर को और नहीं पकाना है। खीर हमारी बन के बिल्कुल तैयार है। अब मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। खीर को बनाने में ध्यान रखने वाली बात ऐसा कुछ नहीं है, बस आँच को मीडियम पे रख के खीर को बनाएं। सूजी जलना नहीं चाहिए, नहीं तो खीर का स्वाद ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं इसको ये छोटे वाली कटोरी में सर्व कर रही हूँ। तो जब आपको बहुत जल्दी में कुछ मीठा खाने का मन हो, आपके पास टाइम नहीं हो, तो आप इस खीर को ट्राई कर सकते हैं। मैं इसके ऊपर से एक दो पिस्ता, बादाम और नारियल रख देती हूँ। इसे देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। कमेंट करके हमें बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है।